नमस्कार, मैं हूँ आपकी हिंदी शिक्षिका श्रीमती रंजना सिंह। विषय हिंदी, कक्षा आठवीं, दूसरी इकाई से पाठ नौ। पाठ का नाम है नहीं कुछ इससे बढ़कर। इसके कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत जी। मेरे प्यारे बच्चों, कवि ने इस गीत में जननी अर्थात माँ, किसान, कलाकार, कवि, सत्यनिष्ठ और बलिदानियों का महत्व प्रतिपादित किया है। पंत जी का मानना है कि ये सभी लोग अलग अलग तरह से समाज और देश के लिए कार्य करते हैं। कवि के अनुसार इनकी पूजा करना सबसे बड़ी पूजा है। प्रस्तुत कविता की पंक्तियाँ इस प्रकार से है। प्रसव वेदना सह जब जननी, हृदय स्वप्न निज मूर्त बनाकर, स्तन्य दान दे उसे पालती, पग पग नव शिशु पर न्यौछावर, नहीं प्रार्थना इससे सुंदर। अर्थात कवि कहते हैं कि जननी प्रसव की गहन पीड़ा सहकर शिशु को जन्म देती है। वह अपने हृदय के सुंदर स्वप्न को मूर्त रूप प्रदान करती है, अपने उस अंश को स्तनपान कराकर पालती है, पग पग पर अपने शिशु की देखभाल करती है, उसकी बाल सुलभ पीड़ाओं पर न्यौछावर होती है। माता के इस रूप से बढ़कर इस सृष्टि में कोई दूसरा कोई दूसरा नहीं है जिसकी प्रार्थना की जाए। मेरे प्यारे बच्चों, प्रसव का अर्थ होता है बच्चा जनना अर्थात जन्म देना, वेदना अर्थात पीड़ा, जननी माता, मूर्त का अर्थ होता है साकार। हमारी दूसरी पंक्ति इस प्रकार से है। शीत ताप में जूझ प्रकृति से, बहा स्वेद भूरज का उर्वर, शस्य श्यामला बना धरा को, जब भंडार कृषक देते भर, नहीं प्रार्थना इससे शुभ कर। इसमें शीत ताप का अर्थ होता है सर्दी गर्मी, स्वेद अर्थात किसान का पसीना, भूरज अर्थात मिट्टी, उर्वर उपजाऊ, श्यामला का अर्थ होता है सांवली हरी भरी, कृषक का अर्थ होता है किसान। तो इसका अर्थ इस प्रकार से है। धरती पुत्र कृषक पौष माघ के असहनीय शीत अर्थात ठंडी और जेठ अर्थात गर्मी के भयंकर ताप को सहता है, प्रकृति की प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना करता है।
ऊसर धरती में जी तोड़ मेहनत करके पसीना बहाता है और उसे उपजाऊ बनाता है। कृषक दिन रात खेतों में काम करता है, भूमि को हरी भरी बनाता है। संपूर्ण संसार के लिए अन्न उपजाता है और अनाज से सबके भंडारों को भर देता है। कविता की तीसरी पंक्ति इस प्रकार से है। कलाकार कवि वर्ण वर्ण को भावतुली से रच सम्मोहन, जब अरूप को नया रूप दे, भरते कृति में जीवन स्पंदन, नहीं प्रार्थना इससे प्रियतर। वर्ण का अर्थ होता है अक्षर, तुली अर्थात तूलिका, सम्मोहन का अर्थ होता है मोहित करना, अरूप का अर्थ होता है जिसका कोई रूप न हो, अर्थात कुरूप, स्पंदन का अर्थ होता है कंपन करना, प्रियता प्रियतर अर्थात अधिक प्रिय। तो इस पंक्ति का अर्थ इस प्रकार से है। कवि कहते हैं कि कलाकार अपनी रंगों भरी तूलिका से अपनी भावनाओं और कल्पना को रेखाओं और रंगों के माध्यम से मूर्त रूप बना देता है। उसी प्रकार कवि वर्ण वर्ण अर्थात अक्षर अक्षर जोड़कर अपने भावों को अभिव्यक्ति देकर अरूप को नया रूप देकर मानो अपनी कृति को जीवन प्रदान करता है। इन दोनों की पूजा से अधिक प्रिय किसी और की पूजा नहीं है। अर्थात हमें कवि की भी पूजा करनी चाहिए, उनका सम्मान करना चाहिए। कविता की अगली पंक्तियाँ इस प्रकार से है। सत्यनिष्ठ जनभू प्रेमी जब मानव जीवन के मंगल हित कर देते उत्सर्ग प्राणिज भोरज को कर सोड़ित रंजित, नहीं प्रार्थना इससे बढ़कर। सत्यनिष्ठ का अर्थ होता है सत्य पर विश्वास रखने वाला, उत्सर्ग का अर्थ होता है बलिदान, शोणित का अर्थ होता है रक्त और रंजित का अर्थ होता है भीगा हुआ। तो इसका अर्थ इस प्रकार से है। ऐसी अनेक आत्माएँ इस भूमि पर जन्म लेती हैं जो सत्य के पालन और मानव मात्र के मंगल के लिए अपने प्राणों तक को उत्सर्ग कर देती हैं, अर्थात त्याग देती हैं। ये लोग अपने रक्त से भूमि को सींच देते हैं, उनसे बढ़कर प्रार्थना के योग्य कोई और नहीं है। कविता की अंतिम पंक्तियाँ इस प्रकार से है। चखचख जीवन मधुरस प्रतिक्षण, विपुल मनो वैभव कर संचित, जन मधुकर अनुभूति द्रवित जब, करते भव मधुछत्र विनिर्मित, नहीं प्रार्थना इससे सुचितर।
विपुल का अर्थ होता है अधिक, मनोवैभव अर्थात मन की महत्ता, संचित अर्थात एकत्र करना, मधुकर अर्थात भौरा, अनुभूति अनुभव करना, द्रवित का अर्थ होता है जिसके मन में दया आ गई हो, भव का अर्थ होता है जन्म लेना, मधु का अर्थ है शहद, छत्र अर्थात छतरी, विनिर्मित का अर्थ है बनाया हुआ, सुचितर का अर्थ है अधिक पवित्र। बच्चों, कविता की पंक्तियां इस प्रकार से है। ईश्वर द्वारा दिए गए मानव जीवन के प्रत्येक क्षण को जो लोग सुख शांति पूर्वक जीते हैं, अपने अनुभवों को संचित करते हैं, जिस प्रकार मधुकर मधु एकत्र करने के लिए अपने छत्र का अर्थात अपने घर का छत्ता का निर्माण करता है, उसी प्रकार ये परोपकारी लोग भी अपने अनुभव रूपी मधु का संचय मानव मात्र के लिए करते हैं। जीवन के अनेक अनुभवों से दूसरों को लाभान्वित करते हैं। उनके लिए की गई प्रार्थना से पवित्र दूसरी कोई प्रार्थना नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों, आपके लिए गृह कार्य है। कठिन शब्दों के अर्थ दिए गए हैं, एक मुहावरा है, उसका वाक्य प्रयोग करना है। अगला प्रश्न है, संजाल पूर्ण करो। दूसरा है, कृति करो। प्रश्न पढ़ के आपको उत्तर लिखना है। प्रश्न तीन है, अंतिम चार पंक्तियों का अर्थ लिखो। कविता की अंतिम पंक्तियों का अर्थ लिखना है। प्रश्न चार है, कविता में उल्लिखित मानव के विभिन्न रूप लिखो। कविता में जो दिया गया है वही। अगला प्रश्न है, निम्न शब्दों के लिंग तथा वचन बदलकर वाक्यों में प्रयोग करो। ध्यानपूर्वक लिखना है। सड़क दुर्घटनाएं, कारण एवं उपाय, निबंध लिखो। निबंध की तरह आपको इस प्रश्न का उत्तर लिखना है।
धन्यवाद।